हेलो दोस्तो नमस्कार एसम किसी चैनल में मैं आप सभी लोग का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले जो कि बहुत दिनों से जो रिक्वेस्ट आ रहे थी मौनसुन से रिलेटेड कोई स्टॉक रहेंगे तो उसके बा मतलब बारिश गिरेगी अच्छी बारिश होगी तो definitely उन स्टॉक्स में हम लोगों को रैली देखने को मिल सकती है क्योंकि अच्छी बारिश होगी तो आगी का जितना भी वो प्रोसेस रहता है साइकल रहेगी वो अच्छे दाम पर हम लोगों को देखने को मिलेगा तो overall ज चार से पार्च मेना बारिश होते हैं यूज्वली मोंसुन के में पिरेड की बात करो तो तो उसमें वो अच्छा कासा परफॉर्मस देने के कोशिश यहां पर करते हैं तो चले दूस्तों यहां पर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बट उससे पेले जरू कहना किसे बारिश होगी तो खेती से रिलेटट जितने भी स्टॉक्स रहेंगे वह अच्छे रहेंगे बट यहांपर मैं सबसे पहले वारण करना चाहता हूं शुगर आप सबी लोग को बता है sugar से related भी stocks होते है और media sector में मतलब आप लोग को social networking हो या फिर सबसे ज़्यादा TV news channel के उपर sugar के stocks बहुत ज़्यादा दिखाये जाते है मैं वापस आप लोग को बताना चाहते है sugar के stocks में आप लोगों को नहीं पढ़ना है यह list अगर आप लोग यहापे देखोगे तो बहुत लंबी list है बहुत ही sugar से जुड़ेवे stocks आप लोगो देखने को मिलेंगे और वो बहुत ही struggle भी करते है अगर आप चाते हो तो आप लोग ज़रू risk ले सकते हो बट आप सभी लोग को पता है मैंने हमेशा आप लोग को सिखा है कि जादा पैसा कमाने से अच्छा safe पैसा कमाना यह stock market में आना चाहिए ऐसा भी कोई ना कोई stocks रहेगा ही अगर हम लोग देखे जाए तो sugar में सारे के सारे खराब नहीं हो जाते तो उनमें होने वाली जो तेजी होती है रैली होती है returns मिलने के जो गुंजाईश होती है वो बहुत ही comparatively other stocks से हम लोग को कम नजार आती है तो चलिए यहाँ पर हम लोग आने वाले agriculture से जुड़े वे कुछ stocks अगर हम लोग यहाँ पर देखते है agriculture से जुड़े वे stocks तो उनकी भी list में आपके सामने यहाँ पर open किये बट directly हम लोग list के उपर नहीं जाएंगे क्योंकि list में कुछ stocks ऐसे है जो कि directly agriculture से ही काम करते है बट हम लोग उनको ऐसा नहीं चाहिए हम लोग को indirectly भी stocks चाहिए जो कि agriculture को मदद देते है प्लस उसी के साथ साथ वो season खतम हो जाने के बाद भी वो stocks अच्छा खासा आगे भी performance कर पाएंगे तो ऐसे stock में आपके सामने यहाँ पर दिखा रहा हूँ मतब seasonal भी monsoon का भी फायदा जरूर होगा उनको बट monsoon खतम हो जाने के बाद भी यह stock अच्छा खासा performance देने के chances यहाँ पर बढ़ जाते है तो चलिए यहाँ पर हम लोग start कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर में stock open करूँगा जो कि seed से related है chemical sector से related है जो कि बीच में में इसे related भी आप लोग को कुछ ना कुछ information देती Rallys India Limited याज दोस्तो 200 के असपा stock देखने के मल रहे हैं मैं वापस कर रहा हूँ मेरा कोई यह buying का recommendation नहीं sale करने का recommendation नहीं आपको सिखाने का मकसत है इसलिए यह list में आपके सामने यहापे open कर रहा हूँ अगर कोई भी stocks लेना है तो आप सभी लोग पता है हम लोग 7 steps applicable करते है उसके बाद आप लोग ज़रूर decide कर सकते हो बट यहापे सबसे बड़ी warning यही रहेगी कि कुछ stocks ऐसे रहेंगे जो की seasonal base के उपर ही चलते तो इसलिए आप लोगों ने ज़्यादा focus देना चाहिए तो रैलिस इंडिया seeds के भी यहापे अच्छा कासा है यहापे हम लोग को काम करते हो देखने को मिलती है और chemical sector में भी यह company हम लोग को काम करते हो देखने को मिल जाती है तो यह सबसे पहली company उसके बाद अभी हम लोग यहापे आ जाते है जो कि एक बहुत ही popular company है Deepak Fertilizer यह जोस्तों Deepak Fertilizer यह एक company ऐसी है जो की बहुत ही ज़्यादा popular है directly निवेश मत कर देना क्योंकि पहले company बहुत ज़्यादा तेज हुआ करती थी अभी बहुत ही ज़्यादा सस्ती हो गई है लिस्ट में सर बता रहे चलो हम लोग कूछ जाते ऐसा नहीं यह सिर्फ में आप लोग को लिस्ट बता रहो लिस्ट बहुत लंबी है कुछ stocks ऐसे रहेंगे जो कि वाकई में अच्छे हो सकते वहाँ पर मैं आप लोग को ज़रू मार्क करके बता दूँगा तो दिपक फर्टिलाइजर भी आप लोग ज़रू फोकस में रख सकते जो कि मौनसून के टाइम में हम लोग को अच्छा भागते वे देखने को मिल जाता है उसके बाद हम लोग बात करेंगे आप उपर आई बेटन पर क्लिक करके देख सकते हो इसी स्टॉक से रिलेटेड उसके बाद भी ये स्टॉक हम लोग को कंसिस्टेंटली भागते वे देखने को मिल रहा है स्टॉक है तो गजब का maximum chart pattern भी अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो एक बात जरूर बताता है कि long term के लिए इस काम बहुत ही अच्छा कासा कर सकता है मतलब monsoon का तो फायदा जरूर मिलेगा इसको बट उसी के साथ-साथ monsoon खतम हो जाने के बाद भी यह company काम करती है ऐसा नहीं कि monsoon खतम हो गया तो नीचे आ गया तो ऐसे stock नीचे है तो यह एक stock है जिसके उपर आप लोगोंने कड़ी नजर रखनी चाहिए तो UPL Limited Indian Company 100% और यह company सिफ इंडिया में काम नहीं करती विदेश में भी काम करती है इसका अर्थ यह नहीं कि jump कर लो यह share कोई मेरे portfolio में नहीं है बट स्टिल आप लोगों को सिफ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ तो UPL Limited यह भी agriculture से ही जोड़ा हुआ डिरेक्ली और इंडिरेक्ली वाले स्टॉक है जो कि आगे भी performance देने के अच्छे कासे यहाँ पे chances बढ़ जाते है उसके बाद escort येस ये एक ऐसा स्टॉक है जो कि मैंने कल के वीडियो में भी आप लोगों को बताया था बहुत कुछ मदद भी की जाएगी तो जरूर हम लोग कह सकते है कि ये कोई farming से related नहीं है बट escort क्या करती है ट्रेक्टर बनाती है तो डिरेक्ली और इंडिरेक्ली हम लोग को agriculture से ही जुड़ता हुआ ये stock देखने को मिल रहा है इसलिए escort जो हम लोगों को बीच में तीन डिजिट में देखने को मिल रहा था तब से मैंने आप लोगों को कहा था कि इसके उपर नजर रखो हाँ इतना बात तुम्हें honestly जरूर कहूंगा कि ये share मैंने आप लोगों को डिरेक्ली ऐसा नहीं बोला था कि buy करो इसके उपर जरूर आप लोगों ने focus रखना चाहिए ये तो मैंने आप लोगों को जरूर बता दिया था तो उसके बाद आप लोग यहाँ पर कह सकते हो बहुत ही शांदार performance हम लोगों को देखने को मिल रहा है मैंने एक बाद तो जरूर आप लोगों को बताई थी कि escort के साथ साथ और दो कमपनी जो की बड़े पेमाने के उपर ट्रेक्टर बनाती विएस टेटिलर इसको आप लोगों ने सीधा सीधा इग्नोर करने क्योंकि तो इसको भी आप चाओ तो इग्नोर कर सकते है अगर आपको ट्रेक्टर में निवेश करने की इच्छा है तो आप लोग जरूर एसकौर्ट के लिए आप लोग यहापे फोकस रख सकते हो तो चली दोस्तों नेक्स स्टॉक के उपर यहापे आजाते हैं जिसका नमें गोद्रेज एग्रोवेट लिमिटेड यह भी हम लोगों को अगरी कल्चर से रिलेटेड डिरेक्ली ने इंडिरेक्ली जुड़ता हुआ स्टॉक देखने को मिल रहा है डिरेक्ली निवेश मत कर रहे ना हम लोगो कोने फंडामेंटल एनलेसिस इसके उपर ज़रू रखनी चाहिए जो साथ स्टेप्स मैंने बता है उसको फॉलो कर रहा है अभी बहुत सार लोग नहीं होंगे तो वह साथ स्टेप्स कोन से तो उपर आई बटन पे क्लिक करके देख लेना मेरा दूसरा चैनल है स्टॉक मार कि आप लोगों के लिए रख दिया है उसके साथ ही साथ और एक स्टॉक है जो कि हम लोग ज़रूर कैसकते बहुत ही अच्छा है बेर क्रॉप सैंस लिमिटेड बहुत ही शांदर स्टॉक है जब मैंने पूराने टाइम वीडियो बना दिया था लगबग 5500-5600 के आसपस था बन जा है तो ये चीज हमेशा याद रखना कंपरी के बिजिनेस के उपर कंपनी के नाम के ऊपर कंपणी करती कैं उसके उपर फोकस होना चाहिए कम समय में ज्यादा स्टॉक्स पता चल जाए राष्टिया केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड ये भी स्टॉक अगर आप लोग देखोगे तो वापस में वान करना चातो पचास रुपे का स्टॉक है अभी तक सारे स्टॉक महेंगे थे चार डिजिट में थे बहुत मेंगे थे अभी ये दो डिजिट वाला आ चुका है एंटर कर लेते ऐसा करोगे तो आप लोग डूब भी सकते हो फंडामेंटल एनलसिस जरूर करना है देखना है जैसे मैंने कहा कि मॉन्सुन से रिलेटेड आपकी जो रिक्वेस्ट थी वह मैंने स्टॉक्स आपके सामने जो कि अच्छा पर्फर्मंस हम लोग को मौनसुन के पिरेड में देखने को मिल सकता है अगर हम लोग और नीचे जाए तो टी से रिलेटेड बहुत सारे हम लोगों को स्टॉक देखने को मिल रहे है मिल रहा है यह सारे शेर्स हम लोगों को यहाँ पर डिरेक्ली एगरी कल्चर से जुड़ते हुए देखने को मिल रहे हैं बट उसी के साथ सार जैसे मैंने कहा कि हम लोगों ऐसे भी स्टॉक चाहिए कि मौनसुन एगरी कल्चर को कोई इसी फॉलो ने करते हुए आगे भी लॉंग टॉम में फॉलो करें तो उसके लिए लिस्ट में आप लोगों को बता दी जहां पर मैंने मांक करके आपको बता है उन शेर्स के उपर आप लोगों ने खास ध्यान देना चाहिए चाहे तो आप लोग वहाँ पर वाच लिस् सेक्टर में जादा दम नहीं है एक दो कोई स्टॉक रहेंगे तो वह है बाकी सारे के सारे हमलों को पिटे हुए नजर आएंगे बहुत ही मिड़केप से भी नीचे वाले स्टॉक है जहां पर रिस्क बहुत ही जादा रहती है अगर वह चल भी जाते तो बहुत ही रेरली मज़ा नहीं आता है अगर आप चाहो तो आप लोग निवेश कर सकते हो मैं आपको रोकूंगा नहीं बट यह मेरे पॉइंट ऑफीस है जो चीज थी वो मिने आप लोगों को यहां पर बता दी है तो आयो भाशा करता हो दोस्तों जितने भी स्टॉक्स थे यहां पर एगरि मर्क जरूर देना चाहोंगा प्लीज डिरेकली निवेश मत कर लेना अपनी खुद की स्टड़ी कर लेना यह सबसे ज्यादा इंपोर्टन रहता है खुद भी स्टड़ी करोगे और सही जाओगे तो अच्छा रहेगा गलत जाओगे तो आपके पास एक्सपिरियंस रहेगा इसलिए यह स्टॉक्स की लिस्ट मैंने आप लोगों को बता दिये जो स्टड़ी करने के लिए जो चीजे चाहिए वो भी मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कर दिये 7 steps free of cost तो उसको अपलाय करके basic understanding यहापे गेन करके उसके उपर आप लोग focus रख सकते हो तो प्लीज नि दोस्तों के साथ share कर देना so that's it thank you very much दोस्तों we will be meeting on our next video तब तक के लिए bye bye